नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही अच्छी जानकारी। दोस्तों आप किस तरह से एक सेकंड में किसी को भी फ़ोन लगा सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको इसी बारे में बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि हम किस तरह से किसी को भी कॉल लगाते हैं। हम अपने डायलर पैड पर जाते हैं और यहाँ से हम कॉल लगाते हैं, तो उसमें देखिए कितना टाइम हमारा लगता है। जब हम डायलर पैड को ओपन करते हैं तो यहाँ पर अगर हमें नंबर पता है तो हम यहाँ नंबर डायल कर लेते हैं और सिम वन या सिम टू से हम फ़ोन कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हमें नंबर डायल नहीं, मतलब हमें नंबर नहीं पता अगर किसी का, तो हम उसके लिए क्या करते हैं, हम यहाँ कॉन्टैक्ट पर जाते हैं पहले। फिर कॉन्टैक्ट पर जाने के बाद उस नंबर को हम सर्च करते हैं, ठीक है। उस नंबर को सर्च करने के बाद क्या करते हैं, उस नंबर को सर्च करने के बाद हम उसका यहाँ पर यहाँ से कॉल लगाते हैं हम उसको। और कॉल लगाने के बाद भी हमें यहाँ पर पूछा जाता है कि सिम वन से कॉल करना है या सिम टू से कॉल करना है। तो यहाँ पर बहुत ही लंबा प्रोसीजर हो जाता है। अगर आप सिम वन भी सेलेक्ट कर रखते हैं तब भी यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आप सिम वन से कॉल करना चाहते हैं या सिम टू से कॉल करना चाहते हैं। तो इस वीडियो में आपको एक ये ट्रिक बताऊंगा कि आप किस तरह से सिर्फ एक सेकंड के अंदर किसी को भी कॉल कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। तो आप यहाँ देख सकते हैं नीचे मैंने यहाँ पर एक एप्लीकेशन इंस्टॉल किया हुआ है, छोटी सी एप्लीकेशन है, एक एम बी की एप्लीकेशन भी नहीं है। और इसी तरह से मैंने उसको शॉर्टकट की बना रखा है, आप भी उसे होम पेज पर लगा सकते हैं। इसका डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दिया हुआ है, आप इसे वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका काम क्या होता है, देखिए सिंपल सा काम है, इसको ओपन कीजिए। आपको अगर कोई नंबर पता है तो आप यहाँ नंबर डायल करके पहले की तरह ही सिम वन या सिम टू से कॉल कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है, अगर आपको किसी का नंबर नहीं पता तो देखिए यहाँ पर पहले से ही ऑलरेडी यहाँ पर लिस्ट ऊपर खुली रहती है, ठीक है। यहाँ पहले से ही ऊपर लिस्ट यहाँ पर खुली रहती है, आपको कोई सर्च नहीं करना, कोई नंबर यहाँ देखना नहीं है, सिर्फ आपको उस नंबर पर जाना है और नंबर के सामने यहाँ पर सिम वन और ये ऑप्शन आपको यहाँ दिख रहा है, ठीक है। क्योंकि सिम वन से ही हमारी ज़्यादातर कॉल्स होती हैं और ये ऑटोमेटिक जो है डिफ़ॉल्ट पे सेट रहता है सिम वन। तो यहाँ पर आपको कॉल करना है तो आप सिर्फ नंबर पे जाइए और सामने वाले बटन पे आप क्लिक कर दीजिए। सिम वन का ये बटन है, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपकी कॉल लग जाएगी सिर्फ एक सेकंड के अंदर ही। आपको इन सब झंझट से बच जाएंगे जो आप पहले करते थे कि आप डायलर पैड को ओपन करते हैं, फिर नंबर सर्च करते हैं, नंबर सर्च करने के बाद कॉल लगाते हैं, तो इन सब चीज़ों से आप बच जाएंगे। तो ये एक छोटी सी ट्रिक थी और बहुत ही छोटी सी ऐप है, एक एम बी की ऐप भी नहीं है। तो इसको एक बार आप यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छा इसका आपको फ़ायदा मिलेगा, जल्द से जल्द आपकी कॉल लगेंगी, आपका टाइम बचेगा। तो ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। या आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।